मैं SUNILJEEKHANTIBIHARI शुद्ध भारतीय अब भारत के तमाम प्रबुद्ध जन छात्रों के लिए फिर से एक ज्ञानवर्धक और जानकारी लेकर के आया हूं। और इस बार है कि CORONA की नई दवा ANTIBODY COCKTAIL kya hai, बड़ी आसान और हो सकता है कि हास्य भाषा में भी मैं आपको समझाऊंगा। हाँ, जिसको हास्य विनोद से ना पसंद हो कृपया भैया आप इसको ना सुने, हमारे चैनल को अनसब्सक्राइब कर दें, मुझे कोई आपत्ति नहीं। तो ANTIBODY COCKTAIL क्या होता है? एंटीबॉडी हम जानते हैं कि जो बीमारी से लड़ने वाला हमारा शरीर के अंदर का एक गुप्त तंत्र है, एक ऐसा अदृश्य तंत्र जो लड़ता है। कॉकटेल कहते हैं मिश्रण। कॉकटेल शब्द का आपको एक छोटा सा भाषा में हम समझा देते हैं कि मान लीजिए कोई इंग्लिश वाइन है, आ ओ में थर्रा मिला दे, ओ में रम मिला दे, ओ में भिस्की मिला दे, आ तब ओकरा पिए, उस, उसको मिश्रण कॉकटेल हम उसको कह सकते हैं सामान्य भाषा में। कॉकटेल इसको हम ई कह सकते हैं कि आप भात में दाल मिला दो, दूध मिला दो, दही मिला दो, सलाद मिला दो और एक ही बार उसको हज-, हजम कर जाओ तो वो खाने के लिए कॉकटेल हुआ। कॉकटेल होता है मिला हुआ। अब यहां पर एक शब्द और जान ले कि इस बार कॉकटेल इसलिए बनाया गया एंटीबॉडी का कि कुछ व्यक्ति में CORONA का टीका देने के बावजूद भी, जो CORONA की टीका होती है ये देने के बावजूद भी उसमें प्रतिरक्षा तंत्र एंटीबॉडी बनती ही नहीं कुछ व्यक्ति में। There are very few, few limited peoples, they are not carrying the responding the vaccine, वो आपको उसको, उसको रिस्पॉन्ड ही नहीं कर रहे हैं। अब वैसा व्यक्ति की यदि मान लीजिए CORONA हो गया या किसी व्यक्ति ने टीका नहीं लिया है तब CORONA हो गया, तो उस स्थिति में इसके लिए ये दवा महत्वपूर्ण है और काफी उपयोगी है। अब मोनोक्लोनल एंटीबॉडी होता है कि एक तो मोनो, मोनो मीन्स एक, आ क्लोन के द्वारा अर्थात कि किसी की प्रतिकृति, डीएनए की प्रतिकृति, एंटीबॉडी की प्रतिकृति तैयार कर ली गई है और उसको मिलाने से बनाया जाता है। अब इसमें किन दो दवाओं को बनाया जाता है वो तो मैं आपको अभी बतलाता हूं, तुरंत बतलाता हूं। तो ये जो एंटीबॉडी के मिला करके बनाया गया, ये अलग-अलग क्लोन प्रतिकृति को दो क्लोन को मिला करके और तब एक कॉकटेल बनाया गया और यही दिया जा रहा है और दिया जाने वाला है और ये उपयोगी है। इससे क्या होता है, जो CORONA के पेशेंट जल्द ठीक हो जाते हैं, उनकी ऑक्सीजन पर डिपेंडेंस घट जाती है, ऑक्सीजन के स्तर तक नहीं पहुंचते हैं। उसके पहले ही जो चौदह दिन में ठीक होते हैं वो सात आठ दिन में ठीक करके ही और वो हॉस्पिटल से निकलने की स्थिति में आ जाते हैं। अब ये जो कंपनी है, दवा कंपनी वो लेकर के आई है, वो है रोके इंडिया या रोसे इंडिया कहते हैं, प्लस सिप्ला, ये बहुत ही महत्वपूर्ण दवा कंपनी है। और जो दो दवा का इसमें मिश्रण तैयार किया गया है वो है आपका, एक है कैसीरेविमैब और दूसरा है इंडेविमैब। इसकी 600-600 मिलीग्राम का इसको मिला करके और तब ये कॉकटेल तैयार किया गया। ये मध्यम से सामान्य CORONA पेशेंट को ही देना है, क्रिटिकल हो जाने के बाद ये उतना काम नहीं प-, अ, करेगा। लेकिन एक बात और है कि यदि इसको मध्यम और माइल्ड स्थिति में ही दे दिया जाता है, सामान्य CORONA के ही स्थिति में, तो शायद वो क्रिटिकल स्थिति में जाने से भी अधिकांश पेशेंट, लगभग शत प्रतिशत पेशेंट तो नहीं कहूंगा, लेकिन अधिकांश पेशेंट बच जा रहे हैं। तो ये एक अत्यंत महत्वपूर्ण है, लेकिन इसकी दाम बहुत ज्यादा है। उनसठ हजार सात सौ पचास रुपया भारत में दाम रखी गई है। ये तो गरीब के लिए संभव नहीं होगा, इसलिए सरकार को चाहिए जिसका दाम घटावे, जीएसटी घटावे, जो टैक्स लगता है वो घटावे कम से कम, लेकिन इसको सस्ती में उपलब्ध होनी चाहिए। ये तो सरकार का विषय है। लेकिन ये दवा आई है भारत में, पहली खेप ये पहुंच चुकी है और दूसरी खेप जो है वो जून के मध्य तक आपको आ जाएगी। भारत में इमरजेंसी यूज की इसको इजाजत भी मिल चुकी है और इमरजेंसी परिस्थिति में आश्चर्य आपको लगेगा कि डोनाल्ड ट्रंप, अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति ने उस समय इसका अपने ऊपर प्रयोग किया था जिसमें उनको CORONA हुआ था और बहुत जल्दी वो ठीक भी हो गए थे। उस समय ये दवा संभवतः ट्रायल के ही फेज में था और इसको central drug standard control organisation ने भी इसकी इमरजेंसी यूज की इजाजत दी, दी, दे दी गई है। ये 12 वर्ष से ऊपर वाले बच्चे को लगाया जा सकता है आज जिसका 40 केजी से अधिक का वेट है उसको भी लगाया जा सकता है, आसानी से लगाया जा सकता है। और सबसे महत्वपूर्ण बात है कि जो CORONA के पेशेंट जो कोमॉर्बिडिटीज से पीड़ित है, कोमॉर्बिडिटीज होता है कि और भी बीमारियों से पीड़ित होना, ब्लड प्रेशर होना, डायबिटीज होना, किडनी का प्रॉब्लम होना, हार्ट का प्रॉब्लम होना, लिवर का प्रॉब्लम होना, अन्य बीमारी से भी यदि पीड़ित हैं और तब CORONA हो जाए तो एक तो मान लीजिए विपत्ति, दूसरा और आफत चले आवे, मान इस, इस स्थिति में क्या करेगा व्यक्ति, तो उस स्थिति में उस व्यक्ति के लिए ये दवा एक अत्यंत ही बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभावेगी और मरीज क्रिटिकल स्थिति में आने से बचता है। ये सबसे बड़े महत्वपूर्ण है, क्योंकि आपने देखा जो CORONA में बहुत व्यक्ति का घर बिक गया, बहुत व्यक्ति का मकान बिक गया, बहुत व्यक्ति का सर्वस्व उजड़ गया, जितना उसके पास सेविंग्स थे वो खत्म हो गए, गाड़ी घोड़ा मकान खेत बाड़ी सब बिक गया, और तब भी कुछ ऐसे पेशेंट थे जो नहीं बच पाए, कुछ नहीं बल्कि कुछ एक पेशेंट जो थे अपना सब कुछ गंवाने के बावजूद भी खो गए। कुछ तो ऐसे थे जो अपने घर के परिवार के 2-3 सदस्य को खो गए। मेरे उनके प्रति उन, उनके प्रति संवेदना है, लेकिन ये जो है, और इसमें एक साथ 2 डोज भी लिया जा सकता है, जिसका दाम 1,19,000 के लगभग पड़ेगा और ये 2 पेशेंट में भी इस्तेमाल हो सकता है। और ये दवा एक चमत्कारिक दवा तो मैं नहीं कहूंगा, लेकिन ये जरूर कहूंगा कि ये दवा अत्यंत उपयोगी भूमिका निभावेगी और CORONA को पराजित करने में इस दवा की भी भूमिका होगी। लेकिन एक बात यह भी जान ले कि CORONA का बचाव टीका में ही है। टीका ले, टीका ले वो सबसे बड़ा बचाव है। वो CORONA न हो उसके लिए बचाव है, या CORONA हो भी तो बहुत कम असर करके निकल जाए उसके लिए वो बचाव है, टीका का दोनों डोज। और ये जो दवा है ANTIBODY COCKTAIL, ये जब CORONA हो जाएगा उसी स्थिति में इसकी भूमिका होगी, वो भी माइल्ड या मॉडरेट स्थिति में। तो मैं तो चाहता हूं जब भारत के किसी भी व्यक्ति को CORONA हो ही ना, और यदि हो भी तो उनको इस तरह की गंभीर दवा की नौबत ही ना आवे। मैं SUNILJEEKHANTIBIHARI, आपको ये वीडियो पसंद आया भैया लाइक करो और इसको शेयर करो, बांट दो, ताकि लोगों को जो है इस पर जानकारी मिले। जय बिहार, जय भारत।